कि दोस्तों नुश्कार यूट्यूब के ल्स टेक्नोलोजी एज्यूकेशन चैनल में आपका स्वागत है और दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप सको सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए दोस्तों आज बात करेंगे ह हम ब्लेंडर की टूटोरियल में लूप कट्स कैसे लगाते हैं देखी जैसे हमारे पास यह ऑब्जेक्ट है क्यूब है जो बाई डिपोल्टर में यहां पर मिलता है तो दोस्तों इसकी में थोड़ी स्केलिंग करके बढ़ा कर लेता हूं ताकि आप इसको अच्छी तरह से काई ठीक है यह रहा अब देखिए इसमें कोई कट्स नहीं है सिंगल फेसी यहां पर सिंगल फेसी वर्टाइस और है क्यों अगर आप लूप करना चाते हैं दोस्तों तो देखिए मैं आपको बता दूँ यहां पर देखिए आपने मेरे जो पिछली टुटोरियल देखे ठीक है यह यहां पर और यहां पर यहां पर यह होता फेस जो यहां पर यहां पर ठीक है उसके बाद दोस्तों यह जो होते हैं यह वर्टेक्स यहां पर जो पॉइंट होते हैं वह वर्टेक्स होते हैं वर्टेक्स पॉइंट तो चलिए इसको हमें जो लूप कट्स देना चाह टैप बटन दबाएंगी तो आप एडिट मौड में चले जायेंगी अगर वहाँ से आप नहीं जबाना चाते तो यहां से अब ज्यक्त यहां पर जाकर एडिट मॉड ओन कर सकते हैं ठीक है मैं वैसी इडिक मॉड की पैचान क्या जैसिए आप बटन प्रेस करेंगे आपको ज थियए तो यहां पे दोस्तो समय करना क्या वह महां आ अपको मपता लेगा। यहां पर आप इसको डिळी सलेक्ट कर दिए और डिसलेक्ट हमारा कैसी होगा इसको एबन प्रैस कुर दिजी की बौर्ट से तो डिसलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तो, लूप, लूप आप कहां से लेंगी, ठीक है, वो मैं आपको बता देता हूँ, आप सोर्ट कट की यूज कर सकते हैं, ठीक है, आप जैसे लूप लें, आपको मैं बता दू, आप सोर्ट कट की यूज करें, कंट्रोल पलस आर, ठीक है, कंट्रोल पलस आर आपकी जो shortcut की क्या काम करेंगे जैसे आप object के उपर जाएंगे क्यों के उपर जाए आपके पास जो भी object हो वह आपको एक जो है पिंक कलर में आपको line दिखाएगा चारों तरफ एजीज दिखाएगा कि आप इस साइड से आप इसको जो है यहां पर मैंने रखा अब देखिए दोस्तों अभी तकी औरेंज है जैसे मैं माउस को इदर उदर ड्रैक करता हूं इस साथ माउस की साथ जा रहा है आप यह अभी पुछरा आप कहां से कहां तक कट करना जाते हैं मैं जाता हूँ एक कट यहां रखते हूँ उसके बाद फिर इसको तोड़ा सब्सक्राइद करें दूसरा कट लगाती है ऑफ कर्ते कसे कट लगाते कैं आप यहां पे ड्याईं भी हाद दिल करें जिथने कट लगाने थी कितने सारे कट्स में कनवर्ट होगी कोई देखिए साइज सेम नहीं है वह आप कर सकते हैं वो साइज बिल्कुल सेम लेके अभी मैंने रेंडम लिक्या है तो दोस्तों यह देखिए अब इसका फाइदा क्या कट्स का मैं आपको बता दूं देखिए यहां से पहले हम क्या अभी आप जिसको भी सेलेक्ट करना चाहें अब सबसे पहले आपको स्लेक्ट क्या करना देखिए यहां से आप अभी तो वर्टेक्स है ठीक है अगर दोस्तों आप चाहते हैं किसका स्लेक्ट आपको स्लेक्ट क्या अगरना है कि पेस्ट करना है कोई भी पेस अगर आपको स आपे सेलेक्ट करना में फेस्ट करना है। आपको स्पूलेक्ट करने के लिए बहुत है। बनाथान। थिया है और दोस्तों मैं इस इस पर सिर्फ प्रेक्ष करते सकते करते । चिंहिक यहां पर लिंधुडarna है। अब एक सिंगल में भी आप जो कट लगा सते हैं दोस्तों अगर यह सेम चीज आप और बता दूं आपको इस सेम चीज जो भी मैं विवर्स कर देता हूं इसको कि मपने काउन ही डीज़ खैप कोई भी कट जो है अभी शेक्टीव नहीं है अब मैं चाता हूं कि जो अगर मैं इसको इससाइड खैंच dif丝 मेरा सेम फिल हो तो चलिए महां से एक के साइट कर लेता हुआ अब मैं इसको गए आपको से लाइट कर लिया दोस्तों मैं जैसे साइट खेंचो जैसे मैं इस साइट खेंचू तो देखिए यहाँ पर कुछ नहीं ही और टिके मैं चाता हूं कि दोनों सायड से सेम जो मेरा जो भी मैं काम कुरूँ दोनों साइड एक जैसा काम हो ठीक है तो इसके लिए दोस्तों क्या करें यहां पर पिसको थोड़ा सा ले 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 ठीक है और यहां पर आपको यहां पर देखिए यह एक option मिलेगी मौडीफायर में जाए एड़ दोस्तों को खेंचेंगे देखिए एक साइड से क्या होगा जो आपका मुझाना जाएग dus घटेक की डूनों साइद से से तुरिअ छाएगा प्लेग किने टोस्तों अगर आप इसको नहीं हिऊश करना चाहिए आप कट करतें कोह बात नहीं देखिए को यहां से अपका जो अबजेक्क है वो इद्धी से मुझाने जाएगा थो की करें तो दोस्तों ये होता है मारा लूप कट ठीक है आसा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और दोस्तों जुरूर शमझ आया होगा कि ब्लेंडर के अंदर किसी भी अब्जेक्ट को लूप कट से कैसे कट करते हैं ठीक है दोस्तों धिन्यवाद